When it comes out this much beautiful तो दिल करता है ना कहें, उफ, इतनी हसीन लग रही हो कि दिल कर रहा है तो मैं खा जाऊँ। अस्सलामुअलैकुम, पेश खिदमत है मेरी हसीन दिलकश खट्टी मीठी tamater ki chatni. तो चलिए शुरू करते हैं। जब टोमेटो सीज़न ऑन तो चटनी भी ऑन। समर सीज़न स्टार्ट तो लंच में मज़े मज़े की सब्ज़ी के साथ मज़े मज़े की चटनियाँ लाजमी अच्छी लगती हैं। अब तो जी शुरू करते हैं। सबसे पहले है हमारे पास three to four tablespoon oil और इसमें हम ऐड करेंगे वन पिंच राई दाना और साथ ही राई दाना मस्टर्ड सीड को बोलते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे गार्लिक क्लॉव वन टू टू बारीक बारीक चॉप कर लेंगे और एक छोटी हरी मिर्च। गार्लिक थोड़ा ऐड करेंगे ताकि टमाटर का अपना खट्टापन बरकरार रहे, उसका एक फ्लेवर रहना चाहिए। अब इसमें हम ऐड करेंगे खटास के लिए लेमन जूस टू टेबलस्पून और इसमें साथ ही हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। बस बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना, टू टू थ्री टेबलस्पून हम पानी ऐड करेंगे। और साथ ही हमने इसमें ऐड कर दिया है हाफ़ टी स्पून नमक और हाफ़ टी स्पून कुटी लाल मिर्च। ऐड करके इसको थोड़ी देर के लिए हम ढक देंगे ताकि टमाटर अपना पूरा पानी छोड़ दे। चंद मिनट के बाद हम देखेंगे इस तरह पूरा टमाटर ने पानी छोड़ दिया। अब हमने इसको स्टर करना है हल्का हल्का, लेकिन बिल्कुल अच्छे से, जिस तरह हम सालन में चम्मच चलाते हैं ना वैसे नहीं चलाना, क्योंकि अब हम इसमें ऐड कर देंगे टू फिफ्टी ग्राम्स गुड़। अगर आप शक्कर या चीनी ऐड करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। अच्छा, चम्मच हमने इसलिए नहीं ज़्यादा ज़ोर से चलाना कि हमें तड़का नहीं बनाना, हमें चटनी चाहिए। और टमाटर को जो हमने लंबा लंबा कट किया था उसका मकसद भी यही था कि टमाटर की एक ख़ास जो शेप है वो थोड़ी थोड़ी उसमें बरकरार रहे। उससे ये होगा कि उसका वो जो चंकीपन है ना वो थोड़ा ज़्यादा खाने में मज़े का लगेगा। अब देखें गुड़ हमारा पूरा मेल्ट हो चुका है। एक आधा मिनट हमने इसको पकाया और पूरा इसने जो पानी छोड़ना था वो छोड़ दिया। अब हमारा पानी जो है वो ड्राई होना शुरू हो गया है और जो बबल्स हैं वो हमारे थिक होने शुरू हो गए हैं। तो इसके इसके पकने की निशानी ये होगी कि जो पानी का छींटा उड़ता है ना वो एक तो बिल्कुल बैठ जाएगा और गाढ़ापन आने के बाद इसके साइड्स पे बिल्कुल आप देखें तो आपको झाग नज़र आएगी। जैसे जैसे इसके बबल्स झाग में चेंज होना शुरू हो जाएंगे ना तो इसका मतलब है कि चटनी हमारी तैयार हो चुकी है। देखिए पूरा अब इसको एक से दो दफ़ा हम स्टर देंगे और उसके बाद यूँ चम्मच से उठा के देखें, देखो बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है, बिल्कुल इसका पानी नहीं है। ये झाग पूरे ऊपर आ गई, पूरी तह आ गई। तो अब हमने क्या करना है, स्टोव हमने बंद कर देना है, फ्लेम बंद की और इसके बाद इसको रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और अपने जिस भी बॉल में आपने इसको सर्व करना है उसमें निकालें। गरम गरम सर्व करें, ये खाने में बहुत मज़े की लगती है।
अभी मैं इसका क्लोज़अप आपको दिखाती हूँ। ये स्टोव मैंने बंद किया हुआ है, उसके बाद भी इसकी बबल्स ऐसे मज़े के बन रहे हैं, इतने हसीन बबल्स। देखा, आंखों में दिल आ गया ना, आंखों में दिल और मुंह में पानी। इसको लंच में सर्व करें, डिनर में सर्व करें, किसी भी सब्ज़ी के साथ, किसी भुने हुए सालन के साथ, तो ज़रूर खाने वाले कहेंगे
नम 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 मजे का।
मुझे तो ये देखने में ही इतनी हसीन, इतनी दिलरुबा लग रही है ना कि मैंने इसके ऐसे फ़ोटो शूट किया, ऐसे इसके मैंने क्लोज़अप्स लिए हैं कि भाई वाह, मज़ा आ गया। आपको भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, नए आने वाले चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।